आपके सामने है class seventh English New Gems Ratna Sagar lesson number fifteen the milkman of India. इस वीडियो में हम इस chapter the milkman of India के क्वेश्चन आंसर और एक्सरसाइज को यहाँ पे देखने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर ए है यहाँ पर टिक द करेक्ट ऑप्शन में। First question, on his return from the US Kurien was asked to go to Anand in Gujarat because कि यूएस से आने के बाद कुरियन से कहा गया कि वो गुजरात के गाँव यानी आनंद में जाएँ। अब वह ऐसा क्यों कहा गया? क्योंकि इसका आंसर है यहाँ पर C, He had to work in a government organization in return for the scholarship paid by the government, कि उन्हें गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करना था क्योंकि गवर्नमेंट से ही उन्हें स्कॉलरशिप मिली थी उसके बदले। सेकंड क्वेश्चन है, the state authority rejected the plan to replicate the Amul model across the country because, कि स्टेट अथॉरिटी ने इनके प्लान को, कि अमूल को ये पूरी कंट्री में फैलाना चाहती हैं, तो उस प्लान को मना कर दिया, इनकार कर दिया, क्योंकि इसका आंसर है the fund needed to implement the plan were beyond the government budget, कि इस प्लान के लिए जो ये प्लान था मिल्क का, इसके लिए उन्हें बहुत ज़्यादा पैसे, मनी की ज़रूरत थी जो गवर्नमेंट के बजट के ज़्यादा थी, इतना गवर्नमेंट का बजट नहीं था कि इस प्लान को इम्प्लीमेंट कर पाए। क्वेश्चन थ्री है अटरली बटरली डिलीशियस अमूल, ठीक है, इसका यहाँ पर थ्री फोर ऑप्शन है, तो यहाँ पे सी इसमें टिक है, was written by Sylvester da Cunha, और ठीक है, तो इन्होंने और इनकी वाइफ ने मिलकर ही ये अटरली बटरली डिलीशियस का इन्वेंशन किया था, ठीक है, जो भी बनाया था इनका। क्वेश्चन बी है read the sentence and answer the question में। Question number one, Pestonji was foolish the farmer, कि पेस्टोनजी कैसे, मतलब पेस्टोनजी फार्मर्स को क्या बना रहे थे, बेवकूफ़ बना रहे थे। यहाँ पर पूछा गया पेस्टोनजी कौन थे, तो पेस्टोनजी पोल्सन डेयरी के मालिक थे। बी क्वेश्चन में पूछा गया है how was he fooling the farmer, कि कैसे वो बेवकूफ़ बना रही है फार्मर्स का, तो वो उनके प्रोडक्ट्स को हाई प्राइसेस पे बेचा करते थे, जबकि फार्मर्स को उनके जो भी उन्होंने उन्हें दिया है, मतलब जो भी उन्होंने फार्मर से लिया है उसके लिए उन्हें कम पैसा दिया करते थे, इस तरीके से उसका शोषण किया करते थे वो। क्वेश्चन सी है who help the farmer and how, कि फार्मर्स की मदद किसने की और कैसे, तो डॉक्टर वर्गीस कुरियन ने ही फार्मर्स की मदद की थी। उन्होंने ही इन फार्मर्स को मिल्क कोऑपरेटिव स्टार्ट करने का आइडिया दिया था और सही मशीन चुनने का भी उनका साथ दिया था। क्वेश्चन सेकंड है वी नीड यू हियर, ये लाइन थी, ये लाइन किसने कही और किसको कही, तो आंसर है इसमें आंसर नंबर ए कि ये लाइनें त्रिभुवन दास की थी, ठीक है, ये वर्ड्स त्रिभुवन दास के थे और ये लीडर थे फार्मर्स के, और ये उन्होंने वर्ड्स कहे थे डॉक्टर वर्गीस कुरियन को।
Question B were where was he needed and why, कि इनको ज़रूरत कहाँ थी और क्यों इनकी ज़रूरत थी। He was needed at Anand, कि आनंद विलेज में इनकी ज़रूरत थी बिकॉज वहाँ पे जो फार्मर की कंडीशन थी उसको जिस ये इम्प्रूव कर रहे थे, यही थे जो मदद कर सकते थे उनकी कंडीशन को इम्प्रूव करने में। क्वेश्चन नंबर सी है what was the speaker's request, कि स्पीकर की रिक्वेस्ट क्या थी। यहाँ पे स्पीकर रिक्वेस्ट कर रहा है डॉक्टर कुरियन से कि वो आनंद में यहाँ पर रुक जाए, क्योंकि वही पर्सन है जो इन फार्मर्स को का शोषण होने से बचा सकते हैं, इनके उन लोगों से जो इनके पैस इनका हक मारते हैं, ठीक है, इनका शोषण कर रहे हैं। Question C, answer the question का first number, what why did doctor Kurien give an uninterested response to his interviewer, what did he study abroad. Okay, तो आंसर इसमें डॉक्टर कुरियन ने अनइंटरेस्टेड रिस्पॉन्स इंटरव्यूअर को इसलिए दिया क्योंकि उसे बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं था उनके क्वेश्चन में, ठीक है, ना ही उस इंटरव्यू के क्वेश्चन जो उसने पेस्चराइजेशन के बारे में पूछा था इस क्वेश्चन में, क्योंकि उन्हें तो मेटलर्जी और न्यूक्लियर फिजिक्स के बारे में पढ़ना था, ना कि डेयरी इंजीनियरिंग के। फिर भी आगे क्या हुआ कि उन्हें डेयरी इंजीनियरिंग मेन सब्जेक्ट मिल गया वहाँ पर जाने के बाद, और माइनर सब्जेक्ट सॉरी हाँ mechanical engineering mechanical engineering main subject मिल गया और डेयरी इंजीनियरिंग माइनर सब्जेक्ट मिला। क्वेश्चन सेकंड है describe the Amul advertisement campaign, what is the significance. अब इसके यहाँ पे हमें अमूल के बारे में, अमूल एडवर्टाइजमेंट के बारे में बताना है और इसका सिग्निफिकेंस यानी इसकी इंपॉर्टेंस क्या थी। तो यहाँ पे 1966 में सिल्वर डा केसुना ने इस एडवर्टाइजमेंट जो एडवर्टाइजिंग और सेल प्रमोशन ESP थे, उन्होंने इस एडवर्टाइजमेंट के काम उनको सौंपा गया। मतलब 1966 में सेलिविस्टर डा कुन्हा को इसकी एडवर्टाइजमेंट के लिए काम सौंपा गया। उन्हें, उन्होंने और उनकी वाइफ ने मिलकर एक टैगलाइन बनाई थी, अटरली बटरली डिलीशियस अमूल, और ये बहुत ही अच्छा काम किया इसने ब्रांड के लिए और इसके काम को चार चाँद लगा दिए। अब इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, क्या फ़ायदा हुआ इसमें कि अमूल पैटर्न ने पूरे रूरल गाँवों के इलाकों को डेवलप कर दिया और यहाँ के फार्मर्स लोगों की जो इकोनॉमिक कंडीशन है उसको भी सुधार दिया। क्वेश्चन थ्री है व्हाट वाज ऑपरेशन फ्लड, की ऑपरेशन फ्लड क्या है और लाल बहादुर शास्त्री का इसमें क्या रोल था। Operation flood was launch in the year 1970 की 1970 में ये ऑपरेशन फ्लड लॉन्च किया गया। When European country agree to donate their surplus milk on the pleaded of doctor Kurien, कि डॉक्टर कुरियन की रिक्वेस्ट करने पर यूरोपियन कंट्री ने अपना सरप्लस मिल्क डोनेट करने के लिए राजी हो गए थे।
और this one was of the world largest rural development programme, कि यही था दुनिया का सबसे पहला, सॉरी थोड़ा सा दुनिया का सबसे बड़ा रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम जिसमें फार्मर्स की डायरेक्ट हेल्प की जा रही थी उनको रिसोर्सेज को डेवलप करने में और मैनेज करने में। नाइनटीन, रुको एक मिनट, कहाँ गया, हाँ, 1964 में कि, हाँ, 1964 में प्राइम मिनिस्टर लाल बहादुर शास्त्री अमूल में आए थे और वो बहुत ज़्यादा खुश हुए थे वो कि किस तरीके से उनके फार्मर्स का के मिल्क को सही से इस्तेमाल किया जा रहा है और फार्मर्स की कंडीशंस को, इकोनॉमिक कंडीशन को सुधारा जा रहा है। तो उन्होंने एडवाइस दिया था डॉक्टर कुरियन को कि इस अमूल को वो पूरी कंट्री में इस मॉडल को फैला दे। नेक्स्ट है complete this timeline of the milestone in doctor Kurian's life. अब देखो नोटबुक से ही हमने ये पूरी आंसर को कंप्लीट किया है। जैसे 1946 में इन्होंने मिशिगन स्टेट यूनिवर्सिटी ज्वाइन की थी और 1949 में आनंद आए थे। 1950 में इन्होंने जनरल मैनेजर के तौर पर पोस्ट संभाली। 1957 में इन्होंने नमू, अमूल नाम रजिस्टर किया। 1964 में लाल बहादुर शास्त्री अमूल आए थे। 1965 में इन्हें अवार्ड मिला गया पद्मश्री। 1966 में advertisement campaign promoted the product Amul. 1970 में ऑपरेशन फ्लड लॉन्च हुआ और 1999 में अवार्ड मिला इन्हें पद्मा विभूषण। नेक्स्ट है इसमें डी में थिंक एंड आंसर में two achievement of the Amul pattern are rural development and empowerment of farmer. Think and at least at least three और मोर। ठीक है, तो यहाँ पे हमने इसके आंसर लिखी है। फर्स्ट है इसका achievement, play an essential role in the lives of womens farmer by making them economically develop independent. Sorry, कि इसने गांवों की जो महिला थी, किसान महिला, उनकी आर्थिक स्थिति को सुधारने में, उन्हें आर्थिक रूप से स्वतंत्र बनाने में इसने हेल्प की थी। सेकंड है popularise Amul at international level through operation flood, कि ऑपरेशन फ्लड के जरिए इन्होंने पूरी इंटरनेशनल लेवल पर इसको मशहूर कर दिया। और थर्ड है India become the world largest producer of milk, कि ये तो आप जानते ही हैं इंडिया इसकी वजह से लार्ज वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर मिल्क प्रोड्यूसर बन गया। क्वेश्चन सेकंड है do you think the term wild revolution white revolution is suitable for the pattern began by doctor Kurian, give your reason answer. तो इसका आंसर है yes, it is the most suitable term for the pattern began by doctor Kurian because it brought revolution in the dairy industry. Milk farmer were empowered by this pattern and through system design by him India became the large producer of milk. जो भी ये आंसर है ये मैं पहले भी बता चुका हूँ कि ये किस वजह से इसकी वजह से क्या क्या हुआ कि फार्मर को कैसे ताकत मिली, कैसे इस का डेवलपमेंट हुआ और किस तरीके से इंडिया वर्ल्ड की लार्जेस्ट प्रोड्यूसर मिल्क बन गया। नेक्स्ट है इसमें वर्ड स्टडी में हम एक्सरसाइज पे आ जाते हैं। Tick the correct word within the brackets to complete this statement. कि यहाँ पर हमें सेंटेंसेस में से, सेंटेंसेस के लिए सही वर्ड इन क्लूज में से चुनना है, ब्रैकेट में से। फर्स्ट में आंसर है यहाँ पर रोक, सेकंड में आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है फिश, थर्ड आंसर आया है यहाँ पर माउस, फोर्थ में नेल्स और लास्ट अब यहाँ पे एफ पोजीशन पर आ जाते हैं। यहाँ पे हमें सिक्स वर्ड्स डिस्क्राइब कर लिखने हैं जिससे कि डॉक्टर वर्गीस कुरियन के में बारे में हमें पता सके, बता चल सके, मतलब डॉक्टर वर्गीस कुरियन के, के बारे में कि उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, खूबियाँ क्या हैं। हार्ड वर्किंग है, हेल्पफुल है, लेजेंड है, टैलेंटेड है, डिटरमाइंड है, इंटेलिजेंट है। नेक्स्ट है डिक्शनरी में look up the meaning of this genres in the dictionary, write the word correctly in the diagram. अब देखिए यहाँ पे हमने आंसर में लिखा हुआ है कि फ्रिक्शन कौन है इसमें, drama, fable, mystery, fantasy, parable, fairy tales, ये सारी फ्रिक्शन में आती हैं। जो दोनों में आती हैं वो हिस्टोरिकल, फोक टेल्स, प्ले। और जो नॉन फ्रिक्शनल हैं वो है autobiography, journal, encyclopedia, biography biography. Next इसी में एक और लाइन दी हुई थी, what does the does the lesson the milkman of India belong to, तो यहाँ पे है बायोग्राफी। नेक्स्ट है ग्रामर स्टडी में rewrite this sentence in direct speech. इनके सभी के हमने डायरेक्ट स्पीच में इनको कन्वर्ट करना है, दोबारा से लिखना है, तो सभी के आंसर हमने यहाँ पे लिख दिए हैं। ओके, अब जब आपका ये क्वेश्चन ग्रामर स्टडी का फर्स्ट क्वेश्चन हो जाता है तो अब हम आते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Question number second, rewrite this conversation in report speech, what do you know about pasteurization. फिर ठीक है, ये क्वेश्चन आप बुक में ही देख लेना, ज़्यादा रीड करेंगे तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो यहाँ पर इसका भी आंसर हमने लिखा हुआ है, the interview asked the young man what did he know about pasteurization, the young man replied it's something to did with milk. तो ठीक है, इस तरीके से ये पूरा आंसर है यहाँ पर। ठीक है, रिपोर्ट की तरह हमें यहाँ पे लिखना है। नेक्स्ट है कम्युनिकेशन स्किल में, Doctor Verghese Kurien will always be remembered as the main man with self belief and a strong will. Your teacher will read out uh, aloud some of Doctor Kurian's quotes. Listen carefully and fill in the missing words to complete this quotes. ठीक है, यहाँ पर हमें, मैंने यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक से कुछ क्वेश्चंस में लाइन नहीं बनाई है, बुक में देख लेना लाइनें कहाँ पर हैं और इनके आंसर भी यहाँ पर हमने लिखे हुए हैं। जैसे यहाँ पे फर्स्ट में देख सकते हो इसका आंसर यहाँ पे सक्सीड आया और नेक्स्ट में फार्मर्स और यहाँ पर 1949।
इसी तरीके से सभी के आंसर यहाँ पे हैं। सेकंड, ये थर्ड है, फोर्थ, और जब इनके कौन सा आंसर भी आपके कंप्लीट हो जाते हैं कम्युनिकेशन स्किल के बाद हम आते हैं स्पीकिंग में। Question number K, how does one speak politely and ask for information this situation, कि कोई भी इंसान ऐसी सिचुएशन में, इस तरीके की जो अगर सिचुएशन आपके सामने आए तो किस तरीके से आप विनम्रता से बात कर कर उनसे इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है, you are Verghese Kurien looking for suitable accommodation at Anand, कि सही जगह ढूँढने के लिए आप, मतलब आप वर्गीस कुरियन हैं और एक अच्छी पनाह ढूँढने के लिए, अच्छी जगह ढूँढने के लिए आनंद में आप आए हैं, तो कैसे बोलोगे? Will you be kind enough to tell me for a suitable accommodation at Anand, ठीक है। तो सेकंड थर्ड मैंने तीनों आंसर यहाँ पर लिखे हैं, कैसे आप विनम्रता के साथ कैसे बात कर सकते हैं सामने वाले से अगर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए। नेक्स्ट है इसमें राइटिंग पोर्शन में, imagine you had interviewer doctor Verghese Kurien, कि आप डॉक्टर वर्गीस कुरियन की इंफॉर्मेशन इंटरव्यू ले रही हैं अपने स्कूल मैगजीन के लिए। करीबन टेन टू ट्वेल्व क्वेश्चन आपको यहाँ पे लिखनी है कि क्या क्वेश्चन हो सकते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन है जैसे, sir can you please tell me why you are prefer to go abroad to study there in spite of numerous institute in India, कि आप दूसरी कंट्री में ही क्यों पढ़ने गए जबकि यहाँ पे इंडिया में और भी इंस्टीट्यूट थे स्टडी करने के लिए। तो ये नेक्स्ट है, tell me about your reaction when you applied for government scholarship to study metallurgy and they told you to choose dairy farming, कि आपका रिएक्शन कैसा था जब आपने इस गवर्नमेंट को में अप्लाई की थी स्कॉलरशिप के लिए कि आप स्टडी कर सके मेटलर्जी, पर आपसे कहा गया कि आपको डेयरी फार्मिंग के लिए चूज़ किया गया है, तो आपका क्या रिएक्शन था। क्वेश्चन थ्री है, how you handle a clever position and businessman like Pestonji Edulji though he was much experience than you, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया है कि कैसे आपने उस इंसान को जो एक बिजनेसमैन था और चालाक इंसान था पेस्टोनजी एडुलजी, ऐसे इंसान को से आपको आपने कैसे हैंडल किया जबकि वो तो आपसे ज़्यादा एक्सपीरियंस थे उस टाइम। ओके ठीक है, फोर्थ क्वेश्चन इसी में है यहाँ पर, ये इसी के साथ जुड़ चुका है। फोर्थ क्वेश्चन यहाँ से मिल जाएगा आपको। Five six seven eight nine ten total यहाँ पे मैं फिर से दिखा देता हूँ, ऊपर हो गया ये। ओके, ये है टोटल टेन क्वेश्चन यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन हो जाते हैं आपके, तो ये वीडियो यहाँ पर कंप्लीट भी हो जाएगी आपकी और सारा वर्क आपका कंप्लीट हो जाएगा इस लास्ट क्वेश्चन के बाद। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करना है। Thank you, have a nice day. और साथ ही इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन देखना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिलेगा, या फिर आप चैनल पर जाकर चैप्टर का एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं। Thank you, bye.